नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के एक नए वीडियो में। आज हम बात करेंगे आरपीएससी इतिहास के जो गुप्त वंश का के जो अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनके बारे में। इनसे बाहर जो है गुप्त काल का कोई प्रश्न जो है वो नहीं आएगा, आप आश्वस्त होकर रहिए। गुप्त काल के सारे प्रश्न इन्हीं सत्रह प्रश्नों से पूछे जाएंगे जो आज हम आपको बताने जा रहे हैं। प्रथम पहला प्रश्न है कि गुप्त वंश का संस्थापक कौन है? तो आप सभी को विदित है कि गुप्त वंश का संस्थापक कौन है, श्री गुप्त जो है वो गुप्त वंश के संस्थापक है। अगला प्रश्न है कि गुप्त किसके समाज थे? तो गुप्त भाई कुषाणों के समाज थे, ठीक है। और गुप्त वंश के किस शासक ने सर्वप्रथम महाराजाधिराज की उपलब्धि हासिल की थी? स्टार लगा लीजिए इस क्वेश्चन को, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका आएगा समुद्र, माफ कीजिएगा, चंद्रगुप्त प्रथम ने जो है वो सर्वप्रथम महारा महाधिराज की जो उपाधि है वो हासिल की थी। अगला प्रश्न है कि गुप्त शासन के दौरान ऐसा व्यक्ति कौन था जो एक महान खगोल विज्ञानी और वैज्ञानिक था? तो गुप्त काल के अंदर ये था आर्यभट्ट, ठीक है। आर्यभट्ट जो था ये एक गणितज्ञ और खगोल विज्ञानी था। और गुप्त शासकों की सरकारी और दरबारी भाषा कौन सी थी? तो यहाँ पे महत्वपूर्ण है, ये होगी संस्कृत भाषा। आप प्राकृत भी करके आ सकते हैं, इसलिए ध्यान रखें कि ये संस्कृत ही होगी जो गुप्त शासकों की दरबारी भाषा थी, ठीक है। इतिहासकार वी एस स्मिथ ने किसकी विजयों से प्रभावित होकर उसे भारत का नेपोलियन कहा था? तो भारत का नेपोलियन कहा जाता है समुद्रगुप्त को। किसको कहा जाता है? समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि कुमार, माफ कीजिएगा, कि गुप्त वंश का वह राजा कौन था जिसने हूणों को भारत पर आक्रमण करने से रोका? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा लीजिए। इसका आंसर होगा स्कंदगुप्त। स्कंदगुप्त ने हूणों को भारत पर आक्रमण करने से रोका था, ठीक है, स्कंदगुप्त ने। अगला प्रश्न है कि गुप्त वंश की, माफ कीजिएगा, गुप्त वंश किस चीज़ के लिए प्रसिद्ध था? तो गुप्त वंश अपने स्थापत्य और कला के लिए प्रसिद्ध था। किसके लिए? गुप्त वंश जो है अपने स्थापत्य और कला के लिए प्रसिद्ध था, अपने पिलर्स के लिए प्रसिद्ध था, ठीक है। अजंता कलाकृतियाँ किससे संबंधित है? तो अजंता कलाकृतियों का संबंध जो है वो गुप्त काल से है। आपको अगर पूछा जाए कि अजंता की जो कलाकृतियाँ हैं उनका संबंध किससे है, तो वो गुप्त काल से है। कुछ विद्वानों विद्वानों के अनुसार कवि कालिदास किसके राजकीय कवि थे? कवि कालिदास जो हैं वो चंद्रगुप्त द्वितीय, जिन्होंने विक्रमादित्य की उपाधि भी धारण की थी, उनके राजकीय कवि थे कालिदास। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि कालिदास किसके दरबार में राजकीय कवि थे? तो ये थे चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के दरबार में। अगला प्रश्न है कि अजंता चित्रकारी का विषय वस्तु, अजंता चित्रकारी की विषय वस्तु आपको पता ही है कि बौद्ध धर्म से संबंधित है। अजंता चित्रकारी की जो विषय वस्तु है उसका संबंध किससे है? बौद्ध धर्म से है, ठीक है। उत्तरगुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ, तो ये यहाँ पे नालंदा विश्वविद्यालय जो है ये उत्तरगुप्त काल में प्रसिद्ध हुआ था। नालंदा विश्वविद्यालय किसमें हुआ था? ये हुआ था उत्तरगुप्त काल में। उत्तरगुप्त काल में नालंदा विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ था। ईरान अभिलेख का संबंध किससे है? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ईरान अभिलेख का संबंध है भानुगुप्त से। किससे? ईरान अभिलेख का संबंध है भानुगुप्त से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप चंद्रगुप्त और समुद्रगुप्त मत करके जाना, ईरान इंस्क्रिप्शन का जो संबंध है वो भानुगुप्त से है। फाहेन किसके शासनकाल में भारत आया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फाहेन आया था चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में भारत आया था। फाहेन चीन से आया था और चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में भारत आया था। अगला प्रश्न है कि भारतीय संस्कृति का स्वर्णिम युग जिसे कहा जाता है वो कहा जाता है गुप्त काल को। भारतीय संस्कृति का स्वर्णिम युग कहा जाता है गुप्त काल को। फाहेन कहाँ का निवासी था? ये भी याद कर लीजिए, फाहेन निवासी था चीन का। ठीक है, अगला प्रश्न है कि सेतुबंध का रचनाकार प्रवेशिन द्वितीय किस वंश का शासक था? तो प्रवेशिन द्वितीय जो है ये वकाटक वंश का शासन था। किसका था? वकाटक वंश का ये शासक था। किस गुप्तकालीन शासक को कविराज कहा जाता था? तो कविराज तो कहा गया है समुद्रगुप्त को कविराज कहा जाता था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किस गुप्तकालीन शासक को कविराज कहा जाता था? तो इसका आंसर होगा समुद्रगुप्त। स्कंदगुप्त को किस लेख में शक्रोपम कहा गया है? शक्रोपम कहा गया है स्कंदगुप्त को जो ये कहोम स्तंभ अभिलेख है इसमें शक्रोपम कहा गया है। श्रीलंका के राजा मेघवर्मन ने किस स्थान पर भगवान बुद्ध का मंदिर बनाने के लिए समुद्रगुप्त की अनुमति मांगी थी? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। समुद्रगुप्त की अनुमति उन्होंने मांगी थी बोध गया में गुप्त का मंदिर बनाने के लिए समुद्रगुप्त की अनुमति मांगी थी। मंदिर निर्माण कला का जन्म सर्वप्रथम कब हुआ? देखिए मंदिर निर्माण कला का सर्वप्रथम जो है वो गुप्त काल में हुआ, लेकिन मूर्तियां सबसे पहले पूजी जानी शुरू हुई कुषाण काल में। ठीक है, मूर्तियां सबसे पहले पूजी जानी शुरू हुई कुषाण काल में, लेकिन मंदिर की जो निर्माण कला है उसका जन्म हुआ गुप्त काल के अंदर। चंद्रगुप्त द्वितीय ने विक्रमादित्य की उपाधि कब धारण की थी? तो यहाँ पे इसको शाकों के उन्मूलन करने के बाद, और इन्हें क्या कहा जाता था? शाकारी भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था चंद्रगुप्त द्वितीय को? शाकारी। गुप्त काल के सर्वाधिक लोकप्रिय देवता कौन थे? तो गुप्त काल के सर्वाधिक लोकप्रिय देवता थे विष्णु। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, और एक बाईस नंबर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है शाकारी किसे। चंद्रगुप्त द्वितीय ने किस विजय खुशी में चांदी के विशेष सिक्के जारी किए थे? तो ये है बाल्हिक प्रदेश जीतने के बाद में, जो है वो जीतने के बाद में। मेहरौली स्थित लौह स्तंभ का निर्माण कौन सी सदी में सदी में हुआ? तो इसका आंसर होगा चौथी शताब्दी में जो है इसका निर्माण हुआ था और चंद्र के द्वारा करवाया गया था। फाहेन और ह्वेनसांग ने किन किन राज्यों को देखा? ठीक है, तो फाहेन ने तो देखा चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के और ह्वेनसांग ने देखा हर्षवर्धन को। फाहेन ने देखा चंद्रगुप्त विक्रमादित्य को और ह्वेनसांग ने देखा हर्षवर्धन को। धन्वंतरी कौन थे? तो धन्वंतरी जो है चंद्रगुप्त राज चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दो नवरत्न थे, उनमें से एक प्रसिद्ध चिकित्सक थे। धन्वंतरी जो है वो नवरत्न में से हैं जो एक प्रसिद्ध चिकित्सक थे। अगला प्रश्न है, गुप्तकालीन शासन प्रणाली किस प्रकार की थी? तो गुप्तकालीन शासन प्रणाली थी राजतंत्रात्मक। कौन सी? राजतंत्रात्मक, मोनार्कियल जो है। फाहेन द्वारा रचित ग्रंथ फोकुकी में फोकुओकी में निम्नलिखित में से किसका विवरण नहीं मिलता? तो इसमें जो है ये बौद्ध धर्म के सिद्धांतों का विवरण इसमें नहीं मिलता।
गुप्त स्थापत्य कला का सर्वोत्कृष्ट निम्न मंदिर में से कौन सा है? तो इसमें जो है वो देवगढ़ का जो दशावतार मंदिर है, देवगढ़ का दशावतार मंदिर जो है ये बुद्ध, माफ कीजिएगा, गुप्त स्थापत्य कला का जो है एक महत्वपूर्ण स्थान है। अगला प्रश्न आता है कि अजंता की किन गुफाओं में का निर्माण गुप्त काल में हुआ था? तो अजंता की जो सोलह, सत्रह और उन्नीस नंबर की गुफाएं हैं उनका निर्माण गुप्त काल में हुआ था। अगला ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड दोनों में आ सकता है कि अमरकोश के लेखक अमर सिंह किस शासक के दरबार से जुड़े थे? तो इनका संबंध जो है वो चंद्रगुप्त द्वितीय से था। किससे था? अमरकोश के शासक अमर सिंह का जो संबंध है वो चंद्रगुप्त द्वितीय से था। गुप्त संवत को प्रारंभ करने का श्रेय किसे दिया जाता है? गुप्त संवत को प्रारंभ करने का श्रेय दिया जाता है चंद्रगुप्त प्रथम, जिसने उन्होंने अपनी जो राजगद्दी है वो धारण की थी या फिर राजा बने थे। ठीक है, इसकी शुरुआत तीन सौ उन्नीस बीस में की गई थी। अगला प्रश्न आता है कि चंद्रगुप्त ने गुप्त संवत का प्रारंभ किस उपलक्ष्य में किया था? तो इसका आंसर आ गया अपने राज्यारोहण के स्मारक के रूप में, मतलब जिस दिन वो राजा बने थे उसके दिन की एक याद के रूप में। प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख का लेखक हरिषेण किसके शासक का, किस शासक का दरबारी था? तो हरिषेण जो है वो समुद्रगुप्त का दरबारी था, जिसने कौन क्या लिखा था? हरिषेण ने लिखी थी प्रयाग प्रशस्ति। ठीक है, प्रयाग प्रशस्ति जो किसकी थी? हरिषेण ने लिखी थी, समुद्रगुप्त का दरबारी का जो था कवि था। गुप्त काल को प्राचीन भारत का क्लासिकल युग क्यों कहा जाता है? क्योंकि कला एवं साहित्य के क्षेत्र में ये अपने चरमोत्कर्ष पर था। ठीक है, कला और साहित्य के क्षेत्र में ये अपने चरमोत्कर्ष पर था। सारनाथ का धमेकु स्तूप, धमेकु स्तूप याद रखिएगा, गुप्त काल में इसका निर्माण हुआ था। सारनाथ के धमेकु स्तूप का निर्माण कहाँ हुआ था? गुप्त काल के अंदर। अब एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आ गया कि गुप्त काल में सोने की मुद्रा को क्या कहा जाता था? तो गुप्त काल में सोने की मुद्रा को दिनार कहा जाता था। ठीक है, और मध्यकालीन में निष्क जो है इसको सोने, ये भी एक सोने की मुद्रा थी। निष्क क्या थी? सोने की मुद्रा। और ये किसमें थी? मध्यकाल में। और एंशिएंट एज में ये क्या था? ये था आभूषण। एंशिएंट एज में था आभूषण। ठीक है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना जो है वो गुप्त काल के दौरान हुई थी। और गुप्त युग में भू राजस्व की दर जो थी वो उपज का छठा भाग थी, यानी एक बाई छः जो है वो कर की दर थी उस समय। नगरों का क्रमिक पतन किस काल की एक महत्वपूर्ण विशेषता थी? क्रमिक पतन जो है वो गुप्त काल के अंदर शुरू हुआ था। नगरों का पतन गुप्त काल के अंदर शुरू हुआ था। किस वंश के शासकों ने मंदिर एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान किया था? तो ये हो गए गुप्त काल और इन्हें बोला जाता था अग्रहर। क्या कहा जाता था? अग्रहर कहा जाता था। गुप्त वंश में सबसे ज़्यादा मंदिरों एवं ब्राह्मणों को दान किया गया था। दिल्ली के मेहरौली के कुवत इल कुवत उल इस्लाम मस्जिद के प्रांगण में स्थित प्रसिद्ध लोह स्तंभ किसकी स्मृति में है? तो ये है चंद्र की स्मृति में, ठीक है, चंद्र की स्मृति में, राजा है चंद्र, उनकी स्मृति में। कालिदास द्वारा रचित मालविका अग्निमित्र का नायक था, तो इसके नायक थे अग्निमित्र, ठीक है। ये एक समुद्रगुप्त की सैनिक उपलब्धियों का वर्णन उसके किस अभिलेख में है? समुद्रगुप्त की सैनिक उपलब्धियों का वर्णन जो है उसके प्रयाग अभिलेख में है, प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख, जिसकी रचना की थी किसने? उसके दरबारी कवि हरिसेन ने। किसने? हरिसेन ने। इसमें किस काल में स्त्रियों की दशा जो है, वो स्त्रियों की जो स्थिति है वो पुरुषों के बराबर थी? तो ये गुप्त काल में। इसके बाद में स्त्रियों की दशा जो है वो निरंतर गिरती गई। कौन सा राजवंश हुणों के आतंक से अत्यंत विचलित हुआ? तो ये हैं गुप्त राजवंश ने, हुणों ने सबसे ज़्यादा आक्रमण इन्हीं के समय किया था। इन्हीं में कौन सा नाटक कालिदास ने नहीं लिखा? मालविका अग्निमित्रम लिखा है, अभिज्ञान शाकुंतलम लिखा है, विक्रम और वैश्य लिखा है, और जानकी हरण जो है ये, ये जो है वे कालिदास ने नहीं लिखा। अजंता गुफाओं में से सरीखी के सी सरीखी जैसी गुफाओं मध्य प्रदेश में कहाँ? अजंता के जैसी गुफाएं बाघ गुफाएं हैं जिनका संबंध जो है गुप्त और गुप्त वंश ने तीन सौ उन्नीस से पाँच सौ ईस्वी की अवधि में शासन किया। कब कब किया? तीन सौ उन्नीस से पाँच सौ ईस्वी की एक सौ इक्यासी साल तक इन्होंने शासन किया। बाल विवाह की प्रथा कब प्रारंभ हुई? तो बाल विवाह की प्रथा प्रारंभ हुई गुप्त काल से। कब से हुई? गुप्त काल से जो है बाल विवाह की प्रथा प्रारंभ हुई। सोने के सर्वाधिक सिक्के जो हैं वो भी गुप्त काल में ही जारी किए गए। सोने के सर्वाधिक सिक्के जो हैं वो भी गुप्त काल में ही जारी किए गए। यूरोपीय भाषा में अनुदित अनुवादित भारतीय ग्रंथ कौन सा है? तो ये अभिज्ञान शाकुंतलम को बहुत बार जो है यूरोपीय भाषाओं में, अनेक यूरोपीय भाषाओं में बदला जा चुका है। सती प्रथा का पहला उल्लेख कहाँ मिलता है? तो सती प्रथा का पहला उल्लेख कौन से मिलता है? ये मिलता है ईरान अभिलेख के अंदर। कौन से अभिलेख के अंदर? ईरान अभिलेख के अंदर सती प्रथा का प्रथम उल्लेख मिलता है। गुप्तकालीन सिक्कों का सबसे बड़ा ढेर कहाँ प्राप्त हुआ? तो ये बयाना भरतपुर है। यहाँ पे गुप्तकालीन सिक्कों का सबसे बड़ा ढेर प्राप्त हुआ है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आरपीएससी वालों के लिए कि गुप्तकालीन सिक्कों का सबसे बड़ा ढेर कहाँ प्राप्त हुआ? तो इसका आंसर होगा बयाना भरतपुर। किस गुप्त शासक नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक जो है वो माना जाता है कुमार गुप्त प्रथम को। ठीक है, किसको? नालंदा का संस्थापक माना जाता है कुमार गुप्त प्रथम को नालंदा का संस्थापक माना जाता है। चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में विद्या, कला एवं साहित्य का महाकेंद्र कौन सा था? तो ये इसका आंसर आएगा उज्जैन।
ठीक है। और कालिदास की किस कृति की गिनती विश्व की सौ प्रसिद्ध साहित्य कृतियों में होती है? तो अभिज्ञान शाकुंतलम जो है ये विश्व की सौ प्रसिद्ध साहित्य कृतियां हैं। वर्तमान में दशमलव प्रणाली का आविष्कार, दशमलव प्रणाली का आविष्कार का श्रेय किस युग को है? तो ये गुप्त युग जो है इसमें दशमलव प्रणाली का विकास हुआ था। कौन सा गुप्त वंश के पतन का कारण नहीं है? तो सत्ता के नियंत्रण के लिए आंतरिक कलह है, क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं थी, तो ये इसका कारण नहीं है। और निम्न में से किस गुप्त शासक ने अपने शिष्यों सिक्कों पर वीणा बजाते हुए अपना चित्र अंकित किया है? तो वीणा तो वही समुद्रगुप्त ही बजाता था, तो समुद्रगुप्त ने वीणा बजाते हुए जो है वो चित्र अंकित करवाए हैं। वह प्रथम भारतीय विद्वान कौन था जिसे गणित को एक पृथक विषय के रूप में विकसित किया? तो ये है आर्यभट्ट है जो है, इसने गणित को एक प्रथम विषय के रूप में विकसित किया। गुप्तकालीन पुस्तक नवीन नवीनतकम का संबंध किससे है? तो नवीनतम का संबंध है चिकित्सा से। और तांबे का सिक्का जारी करने वाला पहला गुप्त शासक कौन था? तो रामागुप्ता ने जो है वो तांबे के सिक्के जारी किए थे, ठीक है। किस गुप्त शासक ने दक्षिण पथ में स्थित बारह राज्यों पर धर्म विजय की थी? तो दक्षिण पथ का एकमात्र जो शासक है वो है समुद्रगुप्त। यहाँ पे, यहाँ पे जो है वो कुसुमुद्रगुप्त दिया हुआ, लेकिन ये समुद्रगुप्त ही इसका आंसर होगा। सर्वराजाचोचेता, सभी राज्यों को उखाड़ने, उखाड़ कर फेंकने वाले का जो श्रेय है वो जाता है चंद्रगुप्त द्वितीय को। किसने, किस अंतिम शक शासक रुद्र सिंह तृतीय को पराजित किया, किसने अंतिम शाका रूलर रुद्र सिंह तृतीय को पराजित किया और उसकी हत्या कर शवों को अंतिम रूप से उन्मूलन किया? तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने जो है वो रुद्र सिंह तृतीय को हराया था। और बिल्कुल मुकुल का संबंध किससे था? बिल्कुल मुकुल का संबंध था हूणों से। कन्नौज को सर्वप्रथम महत्ता प्रदान करने वाले थे मोखारी रूलर्स ऑफ कन्नौज जो है उनको, उन्होंने सबसे पहले कन्नौज को महत्ता प्रदान की थी। गुप्त राजा जिसने विक्रमादित्य की पदवी ग्रहण की थी, तो विक्रमादित्य की पदवी किसने की थी? विक्रमादित्य की पदवी ग्रहण की थी चंद्रगुप्त द्वितीय ने, ठीक है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे। अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक करना, ठीक है। चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को करें आप लाइक।